तू इधर उदर कीना बात कर ये बता ये काफला क्यों लुट रहा है जिस समाज के इतने लीडर हो इतने रहबर हो वो समाज क्यों पिट रहा है जिसमें यसी एस्टी ओबी सिवा और ब्राह्मन बिलकुल ना हो ऐसे बहुजनों की पार्टिया सभी खटा आना चाहिए और उन बारे में अप नहीं जाँ बोलते हैं हम लोगों को धोका देता है के जि बाबा साथ कया फोतू लगा करके बबाला बबाला रहा जुच बहुतु यह दणी के द्वारा होने वाला चुना फ्री फियर और ट्रांसपरट नहीं हो सकता है इसलिए उसको वी-वी पी-टी पैत लगाना चाहिए ऐसा सुप्रीम कोट का जज्जमेंट है अब लगाए ना लगाए अमबेड करवादी विचारधारा के सामने कोई विचारधारा नित अक्राई चोड़िया आप इस बात को नहीं था वो नहीं लगा नहीं लगाया कोई बात नहीं पर दिलों में सबके हैं दिलों में सबके हैं अंबेड करवाद जो है वो जीतेगा हर हालत में जीतेगा ऐसा कभी हो नहीं सकता अभी मेरी बात सुनिये तो इदर उधर की ना बात कर ये बताएं काफला क्यों लुट रहा है जिस समाज के इतने लीडर हो इतने रहबर हो वो समाज क्यों पिट रहा है बताइए मुझे भूल गया नहीं हम नहीं भूलेगा अब तो कहां लगाई अपनी फोटू की बात छोड़ दीजिया फोटू लगाते हैं लगाता है और नहीं जो हम लोगों को धोका देता है बाबा साब क्या फोटू साथ उसके राजसभा के मेंबर हैं एक भी कोई दलित है अरे दलित है बाबा साब का फोटू लगा करके क्या क्या होगा एसे तोड़े ये बेवकुब बनाने वाली बात हैं पागल ये दलितों को तो पागल ही समझते हैं ये लोग सब दलितों को तो यही समझते हैं दलितों को यही समझते हैं दलित पागल नहीं है लेकिन ये समझते हैं लोग तो बोट क्यों देरे हैं बरबर का केजरिवाल को जब केजरिव कुछ लोग हैं हमारे बीच में जो हमारे समाज के हैं वो बहग जाते हैं यह गलत बताएगा अगर यहां आएगा तो बहुजन समाज के रंग में रंग जाएगा आणी सकते आप यह क्वेस्टन कर रहे हैं कल तक गोयल विस विंद्v परिशत की विचार दारा में था हैं जाएगा बहुंँ सारे इस अलग-अलग राज्य के इस अदिवेशन में लोग पदारे हैं। यहां पर हो पाया। जब उन्होंने यह सब नए लोग है और नए लोगों में से कुछ गल्ती होती है और उन्होंने आखिर तक माफी भी मांगी है। और उन्होंने कबल किया कि हमारे से गल्ती हो गए हम समासिमाफी मांगते हैं। बहुत सारे महापूर्सों के मात्माओं के फोटू हैं। बाबा साब को जगय क्यों नहीं दी गई। कौन से बैनर पे हैं। जो आपका बैनर था कारे करम का। वहाँ बाबा साब की फोटू नहीं है। अगर आप ऐसा कहते हैं तो बाबा साब की फोटू हर एक के दिल में है। बाबा साब नहीं सबसे पहले जहिंती करी। उन्डी सो त्रेपन में 555 वी जहिंती दिल्ले में सारवजनिक तोर पर बाबा साब ने करी। लेकिन यहाँ जो दिवेशन लेने वाले जो लोग थे वो एकदम नए बच्चे थे जवान बच्चे थे उनके दिल में जो जोश था उन्होंने बोला या उन्होंने सोचा कि चमार अदिवेशन है इसलिए वो कोई बैनर पर खाली चरमकार लोगों के ही महापुर्श का फोट ता उसके बाद में रविदा जी का भी फोटो था और जितने भी सारे लोग थे वो चर्मकार कमुनिटी से थे लेकिन बहुत विरोध जिलना पड़ा है आज आपको आप पहला ये बात बोलते कि बहुत आपको विरोध जिलना पड़ा फिर आप ये क्यों नहीं कहना चाहते है कि पूरे भारत में चर्मकार कमुनिटी का पहला अधिवेशन पूरे भारत के लेवल पर हुआ उसके बारे में आप नहीं जहां बोलते हैं और जो बात पर बबाल हुआ उसके बारे में आप लोग बात करते हैं और पूरे सोशल मीडिया के द्वारा देश में बताना चाहत कि बबाल हुआ बबाल कुछ भी नहीं हुआ हम अपने जाती को लोग इखटा आए थे अब जब इखटा आते हैं तो छोटा बड़ा कुछ ना कुछ तो होते रहते हैं घर में अगर पांच पूलो अरे बाबा साब की फोटो लगाई वहां पे अगर आपको लगता है नहीं है मनुवादी को सपने में आते हैं तो फूल गई अरे भाई मैंने गिसके पहले क्या बोला कि जिन लोगों ने या डिवेशन और गनाइस किया मंजीत मेरा गाना गा रहे थे बाबासाब के लिए उसको जखका मारा गया स्टेज पर नहीं नहीं यह गलत बात है उसके बारे मे मालूम नहीं मेरे को उसके बारे में नहीं है उसके बारे में नहीं जूट है अगर कोई बोलता है गाली वकी ये गलत बात है गलत बात है मैं बाबा साहब के मैं बाबा साहब को मानने वाला वेक्ती हूँ और बाबा साहब को बाबा साहब का बच्चा हूँ मैं महारास्ट से किसी ने बाबा साब को नहीं बेचा है यह तो पेपर वाला अगर आप ऐसे कहोगे तबी तो आपको यह फायर नहीं होगा ना सोशल मीडिया पर आप लिखोगे तो ऐसा कहा जाता है यह जो बात है यह पेपर की बात है अप बॉल आ पर नाम लेके बॉलो हम उसके उपर यह फायर करेंगे और आप जो बोलते हैं बाबा साब को बेचा या और कुछ बोलते है यह जो बेचा और नहीं बेचा यह जितना भी लोग है वो भाव साब की बजह कौन बोलता है एक विधायक नहीं जीता जाता क्यों अरे इसके पहले दिल्ली में चार चार यह मेले मारास्त्र से थे गवई था यंपी थे यंपी थे गवई था प्रकाश अंबेटकर साप थे अठावले साप थे और दूसरा एक वेक्ति था ऐसे कैसे बात करते हूं अरे बनाया है अभी EVM के द्वारा आठ अक्टमबर 2013 को जो सुप्रेम कोड का जज्मेंट आया EVM के संदर में में आप सोशल मीडिया वे चलाते हो तो क्या आपने सोशल मीडिया के द्वारा आठ अक्टमबर 2013 का जज्मेंट बताया किसी को आपके आपने बताया कभी किसी को नह बोलता है यहां भी विएम का हुआ है दो विदानसभा में पूरी की पूरी सीट केजरिवाल की है और साथ विदानसभा जो है वह सभी के सभी बीजेपी की है और यहां सदती सीट पर मिला नहीं हुआ है कांग्रेस ने तो इविएम को लाया जब इविएम के संदर्भ में संसद में प्रस्ताव रखा गया वह प्रस्ताव अभिशेक मनुस चिंग्विय ने लाया उसको अनुमोदन जो है वह कमिनिस्ट वाले ने दिया अटल बियारी वाजपे ने दिया और उसने अनुमोदन दिया उसके बाद में दिया सबी जगह भी EVM से जीते भाई EVM के द्वारा सुप्रिम कोड का जज्मेंट है आप सुप्रिम कोड को मानते की नहीं मानते अगर सुप्रीम कोट को मानते है 8 अक्टबर 2013 का जज्जमेंट है उसके बारे में आप सोशल मीडिया पर कितना लिखते हो कितना लोगों को कौवन लोगों को बताते हो कुछ भी तो बताते हैं जब आप बताओगे तभी तो लोगों को पता चलेगा 8 अक्टबर 2013 को EVM के द्वारा होने वाला चुना फ्री फेर और ट्रांसपर्ट नहीं हो सकता है इसलिए उसको वीवी पीटी पैज लगाना चाहिए ऐसा सुप्रीम कोट का जज्जमेंट है वो जज्जमेंट आठ तक 2013 से लेगे 2023 आज हुआ है दस साल में कोई नैशनल मीडिया में नहीं आया टीवी पर जो हमारे चैनल चलते है जो प्रिंट मीडिया है उस पे नहीं आया है ना सोचल मीडिया पर आपने आया है अभी जो हम बोल रहे है या कुछ लोग जो सोचल मीडिया के है वो बोल रहे है वो तबी सरकार को पता च लगा है वो से लग है उसके उपर डिबेट डिसकर्षा कुछ बताते नहीं है तो हम को कैसे लोगों को कैसे पता बजानकार कमुटी से आया हूँ और कमुटी का अधिवेशन था इसलिए हम कोई पार्टी के राजनीटी सपोट नहीं करेंगे वोट डालना तो हमारा अधिकार है और वोट किसको डालते हैं यह बोलने का अधिकार थोड़ी हमारा है वो तो गुपते होता है ना हम लोग तो इसी की सरकार बनाना चाहते है जो हमारे भाउजनों की हो जिसमें यसी स्टी वो भी जिवा और ब्राह्मन बिलकुल ना हो ऐसे भाउजनों की पार्टियां सब इकटा आना चाहिए और उन लोगों ने सरकार बनाना चाहिए तब हमारी ऐसा कोई ब्लामन नहीं है जो कोई पार्टि में नहीं इसलिए तो है इसे हमारे निषी रहें हमारे पनमने रहते हमारे लोग अतिकरमन में घर बनाते हैं और सफिक तुड़ाती है आजादी के चातर साल में अन्ना वस्तरा निवारा आरोगे शिक्षन रोजगार ये छे बाते जो है वो अभी तक सरकार हमको नहीं दे पाई है तो हम लोग क्या खोगा जब तक